दोस्तों डॉक्स जो कि संसार में सबसे वाफादार जानवर होते हैं जिसकी मदद से क्राइम ब्रांच की पुलिस क्रिमनल्स को पकड़ती है बड क्या आपको पता है इस संसार में कुछ ऐसे कुट्टे हैं जो कि खत्रा मासूस होने पर किसी की भी जान ले सकते हैं तो आईए आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया के 5 सबसे खतरनाक कुट्टों के बारे में बताऊंगा जिनको पालना खत्रे से खाली नहीं है नमबर 1 पिटबूल पिटबूल प्रजादी के कुट्टे सबसे खतरनाक और आक्रमक नस्ल के होते हैं इसका वजन 16-30 किलो के बीच में होता है दुनिया बर के कई देसों ने इन कुट्टों को रखने पर परतिबन लगाया हुआ है हलाकि अमेरिका साइथ कई अंदे देसों में पिटबूल को पाला जाता है लेकिन इनके आक्रमक नता को रोकने के लिए बैतर ट्रेनिंग की जरूरत होती है सन 2015 में सिर्फ अमेरिका में ही पिटबूल के हमले से 28 लोगों की मौत की पुष्टी की गई थी इस प्रजाती के कुटे सक्तिसाली तो होते ही हैं लेकिन साथ ही बहुत तेजी से काटने में माहिर होते हैं साल 2014 में अमेरिका में रोट वेलर के काटने से 3 लोगों की मौत हो गई थी साथ ही बता है आपको रोट वेलर 1460 न्यूटन यानि के 148 किलो के दबाव से किसी को काट सकता है इसका वजन 35-48 किलो के बीच होता है नमबर 3 जर्मन से फट पुलिसिया कुटों के रूप में पैचान बना चुका जर्मन से फट दुनिया के 5 सबसे खतरना कुटों में से एक है और इसे CID से लेकर CBI वाले कई उल्जे केसों में इसकी मदद लेते हैं ये लोगों पर 108 किलो के दबाव से अटैक कर सकता है जिसके बाद बच पाना मुश्किल होता है इसका वज़न 30 से 40 किलो के बीच होता है इतना खतरना कोने की वज़े से इसे कई देशों में पालने पर प्रतिवन लगाया गया है डाबरमन प्रजाति के कुटे भी पुलिसिया डॉग होते हैं लेकिन अब आम लोग भी इसे घरों में पालते हैं यह खतरना कुटा अजनवी लोगों को देखते ही आक्रमक हो जाता है लेकिन अक्सर मालिक को देखते ही सांथ हो जाता है इसके काटने से साल 2011 में एक महिला की मौत हो गई थी लेकिन इसके बाद काटने से जुड़ी कोई खबर नहीं आई इसके पहर बहुत ही लंबे होते हैं इस प्रजाती के कुटो का बजन 55-60 किलो के बीच होता है साल 2014 में अमेरिका के न्यूजर्सी में इसके काटने से एक 13 साल के बच्चे की मौत हो गई थी यह तने खतरनाक होते हैं कि खतरा मासूस होने पर किसी को भी मार सकते हैं झागो लाइक, से फश्क्राइक बनापूल